So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, जी हाँ, हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की economics के एक और पेपर के सॉल्यूशन के रिगार्डिंग। इससे प्रीवियस मैंने आपको जो है ऑलरेडी सात से आठ पेपर जो है मेरे भाई सॉल्व करा दिए हैं। सारे के सारे पेपर का सॉल्यूशन हिंदी मीडियम में जो है प्लेलिस्ट के अंदर अवेलेबल है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरे भाई आप जो है प्लेलिस्ट में जाकर उन सभी पेपर के सॉल्यूशंस की वीडियो देख सकते हैं। ना मिले मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि सर मुझे वीडियो नहीं मिल रही है। कोई भी वीडियो आपको, कोई भी वीडियो आपको चाहिए, आपको अगर वो नहीं मिल रही है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, आपको सारी लिंक एक ही प्लेस पे आपको जो है अवेलेबल हो जाएगी। आप लिंक पे जाके कोई भी वीडियो, आपको वन शॉट वीडियो चाहिए, आपको chapter wise most important question चाहिए, आपको चैप्टर वाइज जो है most important question with answer चाहिए, जो भी आपको चाहिए आप मुझे बस कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, आपको सारी की सारी वीडियो जो है सिस्टमेटिक वे से सब कुछ एक ही जगह आपको जो है मिल जाएगा। तो बात करते हैं हम अगले पेपर के सोल्यूशन के रिगार्डिंग। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। क्वेश्चन नंबर वन के अंदर कहता है कि प्राथमिक जमा जो होती है ना, वो आम जनता द्वारा वाणिज्य बैंकों के पास नगद जमा जो है होती है। प्राथमिक जमा जो है आम जनता के द्वारा वाणिज्य बैंकों के पास नगद जमा जो है वो होती है। क्या ये बात ठीक है, क्या ये बात गलत है? तो ये जो है ये बात तो बिल्कुल ठीक है। वाणिज्य बैंकों के द्वारा आम जनता को प्रदान किए गए ऋण के कारण उत्पन्न जमा को द्वितीयक जमा कहते हैं, तो ये भी बात ठीक है। दोनों क्वेश्चन आपसे जो पूछे गए हैं बेसिकली ये आपसे जो है प्राथमिक जमा, प्राइमरी डिपॉजिट और सेकेंडरी डिपॉजिट के ऊपर आपसे जो है क्वेश्चन पूछा गया है। तो कथन वन भी ठीक है और कथन टू भी जो है बिल्कुल ओके लिखा हुआ है। और आपको इसकी डेफिनेशन भी पता होनी चाहिए, इसमें डिफरेंस भी आ जाता है, ठीक है। असर्शन रीजनिंग में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्राइमरी और सेकेंडरी डिपॉजिट क्या होती हैं, तो यहाँ पे उसकी दोनों की डेफिनेशन लिखी हुई है, आप ये भी इससे अपना जुगाड़ जो है बना सकते हैं, ठीक है। सेकेंडरी डिपॉजिट पे बहुत बारी क्वेश्चन आता है, तो इसको आप अच्छे से करके जाइएगा। कहता है कि जो बाजार मूल्य पे जो राष्ट्रीय आय होती है, बाजार मूल्य पे राष्ट्रीय आय और साधन लागत पर राष्ट्रीय आय, मतलब कि ये आपसे ये कह रहा है कि मान लीजिए N N P at M P जो होता है और N N P at F C जो होता है, उनके बीच के अंतर को क्या कहते हैं। तो कन्वर्जन का ही आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो एम पी का फॉर्मूला क्या होता है, F C plus N I T, net indirect tax, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर। तो शुद्ध अप्रत्यक्ष कर जो है उनके बीच का डिफरेंस होता है, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद कहता है, इसके और मैं एक पिक्चर वाला क्वेश्चन आपको दे रखा है, कहता है कि कहता है कि पहचानिए इनमें से कौन सा सिर्फ वास्तविक प्रवाह को दर्शाता है, सिर्फ वास्तविक प्रवाह को। तो वास्तविक प्रवाह का आपको डेफिनेशन पता होना चाहिए जिसमें सिर्फ वस्तुओं का और सेवाओं का प्रवाह होता है। तो देखिए वस्तुओं का और सेवाओं का प्रवाह कहाँ पे हो रहा है, अगर ये पहले वाले डायग्राम में देखें, यहाँ सेवाएं हैं, यहाँ भुगतान, ये तो मौद्रिक आ गया, यहाँ सेवा है, यहाँ भी सेवा है, ये डायग्राम चल जाएगा। यहाँ भुगतान है या वह है, ये नहीं चलेगा। यहाँ सेवा है या वह है, ये नहीं चलेगा। ये वाला जो एग्जाम्पल है बी, बी ऑप्शन जो दे रखा है, इसमें वस्तुओं का और सेवाओं का, वस्तुओं का और सेवाओं का प्रवाह हो रहा है, तो बी एग्जाम्पल जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। बी एग्जाम्पल जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। वास्तविक प्रवाह का मौद्रिक कौन सा होता है, जिसमें मुद्रा का प्रवाह होता है, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद कहता है क्वेश्चन नंबर तीन में, वह दर जिस पर वाणिज्य बैंक अपनी दीर्घकालीन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भारतीय रिजर्व बैंक से ऋण लेता है उसको जो है क्या कहते हैं। मेरे भाई ये आपको ध्यान रखना है, बैंक दर, अब बैंक दर रेपो दर, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है ये आपको पता होना चाहिए। दीर्घकालीन आवश्यकताओं की बात चल रही है, रिजर्व बैंक से लोन लेता है कमर्शियल बैंक, ठीक है, तो क्या डिफरेंस होता है बैंक दर और रेपो दर में, यही डिफरेंस है, ठीक है। रेपो रेट अल्पकाल से रिलेटेड है, बैंक दर दीर्घकाल से रिलेटेड है, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा आपका बैंक दर जो है इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार में कहता है कि अगर किसी राष्ट्र के द्वारा बीओपी के घाटे को वित्त पोषित करने के लिए विश्व बैंक से प्राप्त ऋण पूंजी खाते में जो है दर्ज किया जाता है, कि अगर आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट में घाटा हो रहा है और आपने वर्ल्ड बैंक से जो है लोन ले लिया तो उसको आप जो है पूंजी खाते में दर्ज करेंगे, क्योंकि आपके ऊपर लायबिलिटी क्रिएट हो जाएगी, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। स्वायत्त लेन देन भुगतान संतुलन खाते की दशा से स्वतंत्र होते हैं कि उनको कोई लेना देना नहीं होता कि इससे बैलेंस ऑफ पेमेंट सरप्लस में जाएगा, डेफिसिट में जाएगा, क्या होगा, स्वायत्त मध्य हम लाभ कमाने के उद्देश्य से करते हैं। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक लिखी हुई हैं, लेकिन जो समायोजन वाली होती हैं वो बैलेंस ऑफ पेमेंट को बैलेंस करने के लिए की जाती हैं, वो स्वतंत्र नहीं होती हैं। और इस पर डिफरेंस भी आ जाता है स्वायत्त लेन देन और समायोजक पे, वो भी अच्छे से करके जाइएगा, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर पाँच में कहता है, क्वेश्चन नंबर पाँच में कहता है कि केंद्रीय बैंक ने हिसार शहरी सहकारी बैंक लिमिटेड तथा अंडमान व निकोबार राज्य सहकारी बैंक लिमिटेड पर बैंकिंग नियमों के उल्लंघन के लिए जुर्माना लगाया है। दी गई रिपोर्ट, रिपोर्ट के आधार पर केंद्रीय बैंक के कार्य की पहचान कीजिए कि यहाँ पे केंद्रीय बैंक इन्होंने दो बैंकों के ऊपर वो कुछ गलत कर रहे होंगे तो उसके ऊपर जुर्माना लगा दे कि आप जो हमारे रूल एंड रेगुलेशन का उल्लंघन कर रहे हैं। तो यहाँ पे बैंक जो है केंद्रीय बैंक कौन सा काम कर रहा है, नोट जारी करने का, जनता का बैंक, सरकार का बैंक या बैंकों का बैंक। तो बैंकों का बैंक जो है यहाँ पे काम कर रहा है, वो आरबीआई जो है सुपरवाइजर की तरह काम करता है, सभी बैंकों पे निगरानी रखता है, सभी बैंकों के खाते आरबीआई के पास होते हैं। ठीक है जी, केंद्रीय बैंक का क्वेश्चन एग्जाम में फिक्स है, चार में से एक काम आएगा ही आएगा तीन नंबर में। ये आप घर से ही लिख के लेके जा सकते हैं, घोल कर पी जा सकते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर हम बात करते हैं तो कहता है यदि निवेश गुणक का मूल्य चार है, कह रहा है के की वैल्यू जो है वो चार है और एस जो है अवबचत की माइनस से उसकी बात कर रहा है, ये क्या है, एस बार की बात कर रहा है, ठीक है, ये क्या है, ये माइनस सिक्सटी है। तो निम्नलिखित में से सही बचत फलन जो है वो क्या है? तो आ, देखो बचत फलन का आपको पहले वो पता होना चाहिए, आपको यहाँ से एम पी एस की वैल्यू निकालनी पड़ेगी पहले, ठीक है। के का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन में M P S, one upon में एम पी एस, ये चार है इसकी वैल्यू, तो वन अपॉन में एम पी एस, तो एम पी एस की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन अपॉन में फोर, तो ये कितना जाएगा zero point two five, M P S की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आ जाएगी। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, माइनस का S bar plus M P S, M P S Y. तो ये देख लीजिए कहाँ पे लिखा हुआ है, तो ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। ऐसे ही क्वेश्चन भाई उपभोग फलन में भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। उसके बाद कहता है दिए गए उपभोग फलन के लिए निवेश गुणक का मूल्य क्या होगा। ये आपको एक उपभोग फलन दे रखा है, तो निवेश गुणक के की वैल्यू पूछ रहा है आपसे, तो ये ए, ये एम पी सी होता है, आपको पता होना चाहिए उपभोग फलन में ये एम पी सी होता है, ठीक है। तो अगर एम पी सी जो है वो ज़ीरो पॉइंट नौ है तो एम पी एस कितना होगा मेरे भाई, ज़ीरो पॉइंट वन होगा, क्योंकि दोनों का जोड़ एक होता है। तो के की वैल्यू कैसे निकलेगी, वन अपॉन में ज़ीरो पॉइंट वन, डेसिमल हटाएंगे ज़ीरो, तो दस जो है आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अगले क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं, कहता है निम्नलिखित को पढ़िए, असर्शन रीज़न को, और बताइए क्या सही है क्या गलत है। तो कहता है कि आय के ब्रेक इवन पॉइंट पे पहुंचने से पहले, मतलब ब्रेक इवन पॉइंट जब आता है उससे पहले औसत उपभोग प्रवृत्ति का मूल्य इकाई से अधिक होता है। क्या ये बात ठीक है, क्या ये बात गलत है? कहता है ब्रेक इवन पॉइंट पर पहुंचने से पहले, जब ब्रेक इवन पॉइंट आने वाला होता है, या ब्रेक इवन पॉइंट आपको पता होना चाहिए क्या होता है, ये होता है ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है, जहाँ पे सी और वाई आपस में बराबर होते हैं। तो उससे पहले सी की वैल्यू ज़्यादा होती है, आई की वैल्यू कम होती है। तो कहता है औसत उपभोग का मूल्य एक से अधिक होता है, ठीक है जी। एपीसी कुल उपभोग और कुल आय का अनुपात होता है, ठीक है जी, ठीक है, बिल्कुल दोनों ठीक दे रखे हैं, लेकिन रीज़न असर्शन की करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा, क्यों होता है ऐसा ये नहीं बता रहा वो, बस वो तो दूसरे में उसने रीज़न में उसने उसकी डेफिनेशन लिख दी एपीसी की। तो बी ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा।
कह रहा है कि मान लीजिए कि एक राष्ट्र का व्यापार जो है वो संतुलन में है, ठीक है जी, पाँच हज़ार करोड़ का घाटा जो है दर्शा रहा है। बीओटी दृश्य वस्तुओं का आयात दृश्य वस्तुओं के निर्यात से पाँच गुना है। तो देखिए बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। बीओटी का जो फॉर्मूला होता है, बीओटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका निर्यात माइनस निर्यात माइनस आयात, ये होता है, ठीक है। पचास हज़ार करोड़ का घाटा यहाँ पर है, ये आ गया पचास हज़ार करोड़, ठीक है। और कह रहा है दृश्य वस्तुओं का जो आयात है ना वो निर्यात का पाँच गुना है। तो अगर बेटा निर्यात एक्स है, अगर निर्यात एक्स है, ठीक है, तो, तो कह रहा है आयात कितना है, आयात जो है ना उसका पाँच गुना है, पाँच गुना, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फाइव एक्स, ठीक है, ये कितना हो जाएगा आपका फाइव एक्स। अगर निर्यात एक्स है तो आयात कितना होगा फाइव एक्स, क्योंकि कह रहा है दृश्य वस्तुओं का जो आयात है वो निर्यात का पाँच गुना है, तो अगर निर्यात एक्स है तो आयात ये हो जाएगा, इसका गुणांक एक हो गया, तो यहाँ पे आएगा माइनस का पचास हज़ार इज इक्वल टू पाँच में से एक गया भाई माइनस का फोर एक्स, माइनस से माइनस काट दीजिए, एंड फोर वन जा फोर, फोर एट जा, फोर वन जा फोर, इधर ले आइए फोर टू जा और टू इधर आ जाइए टू फाइव जा, बारह पाँच सौ, बारह पाँच सौ जो है एक्स की वैल्यू आपकी आ जाएगी। और एक्स क्या था निर्यात, तो कह रहा है निर्यात का मूल्य ज्ञात कीजिए, तो बारह पाँच सौ जो है आपका करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा। थोड़ी सी मैथमेटिक्स लगेगी, मैथमेटिक्स आपको आनी चाहिए इस क्वेश्चन के लिए। विदेशों को भेजे गए उपहार, भाई मैं पहले ही बता चुका हूँ इस टाइप के क्वेश्चन, भुगतान शेष के डेबिट साइड क्रेडिट साइड हज़ार बारी बता चुका हूँ। पैसा आ रहा है क्रेडिट साइड, जा रहा है डेबिट साइड, इनफ्लो हो रहा है, इनफ्लो हो रहा है क्रेडिट साइड, आउटफ्लो हो रहा है डेबिट साइड। प्लीज़ इस क्वेश्चन को अच्छे से करके जाइएगा। एसेट लाइबिलिटी इफेक्ट हो रहे हैं, पूंजी खाता नहीं हो रहा तो चालू खाता, तो उपहार वगैरह भेजें तो यहाँ पे कोई एसेट लाइबिलिटी की बात नहीं चल रही है। और भुगतान भेजे गए उपहार, पैसे भेजे हैं आपने, उपहार भेजा है, पैसे जाएंगे आपके पास से, आउटफ्लो होगा, तो चालू खाते के डेबिट साइड में इसको जो है दर्ज किया जाएगा। इस क्वेश्चन को अच्छे से कर लीजिएगा, आएगा ही आएगा। पहचानिए इसमें से कौन सा समीकरण सही है, सही समीकरण जो है पहचानना है। ये तो ये समझ लीजिए हलवा क्वेश्चन है आपके लिए, इससे आसान क्वेश्चन कुछ हो ही नहीं सकता। दोनों का जोड़ जो है वो एक के बराबर होता है, तो बी जो है इसका करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा। मतलब इससे आसान तो और कोई क्वेश्चन होगा ही नहीं। कह रहा है वह स्थिति, वह स्थिति जहां एक सक्षम व्यक्ति जो है वर्तमान मजदूरी दर पर कार्य करने के इच्छुक नहीं होता है, नहीं होता है, वो कौन सी स्थिति कहलाती है? पूर्ण रोजगार की, अनैच्छिक बेरोजगारी की, ऐच्छिक बेरोजगारी की, प्रच्छन्न। तो वो सब कुछ ठीक है, स्किल्ड है, सक्षम है, लेकिन वो प्रचलित मजदूरी दर पर अपने मन से काम करने के लिए रेडी नहीं है, तो वो ऐच्छिक बेरोजगार है, अपनी इच्छा से बेरोजगार है, वो चाहे तो कल ही नौकरी पे लग सकता है। ये हो गया आपके एमसीक्यू क्वेश्चन। उसके बाद हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहता है कि मूल्य वृद्धि और उत्पाद का अंतिम मूल्य, इसमें जो है अंतर बताइए, इसमें क्या अंतर होता है। तो देखिए मूल्य वृद्धि जो है मध्यवर्ती उपभोग के मूल्य पर उत्पाद के मूल्य की अधिकता को जो है संदर्भित करता है। मतलब जो हम बेटा जीवीए निकालते हैं, जीवीए एट एमपी जो हम निकालते हैं, वो क्या, वो जीवीए एट एमपी कैसे निकालते हैं? उत्पाद का मूल्य माइनस मध्यवर्ती उपभोग, यही उसने यहाँ डेफिनेशन लिख दी। और उत्पाद का मूल्य क्या है, उत्पाद का मूल्य कैसे निकलता है? बिक्री और स्टॉक में परिवर्तन। तो यहाँ पे लिखा है एक निश्चित अवधि के दौरान उत्पादित वस्तु और सेवाओं का कुल मौद्रिक मूल्य को संदर्भित करता है। कितनी वस्तु और सेवा हमने जो है बनाई है, ठीक है, उसको जो है संदर्भित करता है। ये दोनों यहाँ पे इसने डेफिनेशन लिख दी। उत्पाद का मूल्य कैसे निकालता है उसका फॉर्मूला लिख दिया, ठीक है, कि कितनी हमने इकाइयाँ बनाई और एक कितने रुपए की है, पी इंटू क्यू से भी निकल सकता है। तो ये बेटा बहुत बारी रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बारी जो है ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, इसको आप अच्छे से करके जाइएगा। इसी तरीके से आपको इसकी एक्सप्लेनेशन जो है लिखनी है। इसके बी में कहता है फर्म ए की मूल्य वृद्धि की गणना कीजिए, तो कर देते हैं जी गणना मूल्य वृद्धि की, जीवीए निकालना है इसमें, मूल्य वृद्धि का मतलब होता है जीवीए, ठीक है। तो देखिए कारक आगतों का क्रय पाँच रुपये, गैर कारक आगतों का क्रय दो रुपये, घरेलू अर्थव्यवस्था में फर्म ए द्वारा अन्य फर्मों से की गई बिक्री दस रुपये, शेष विश्व से फर्म ए द्वारा कच्चे माल का आयात और प्रारंभिक स्टॉक का अंतिम स्टॉक पर लिख के ये दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा सबसे पहले बिक्री कितनी दे रखी है, दस, ठीक है। स्टॉक में परिवर्तन, आरंभिक स्टॉक पर अंतिम स्टॉक का दिख के मतलब अंतिम ज़्यादा है प्रारंभिक कम है, तो तीन आ जाएगा ये पॉजिटिव का, ठीक है। बिक्री प्लस स्टॉक में परिवर्तन माइनस बिक्री प्लस स्टॉक में परिवर्तन माइनस, अब यहाँ पे क्या करना है हमें, यहाँ पे क्या करना है हमें मध्यवर्ती उपभोग। तो मध्यवर्ती उपभोग कैसे निकलेगा बेटा, मध्यवर्ती उपभोग निकलेगा, आपको ही पता होना चाहिए मध्य दो तरीके के इनपुट होते हैं, कारक आगत और एक गैर कारक। तो कारक आगत मध्यवर्ती उपभोग नहीं होते हैं, सिर्फ गैर कारक आगत मध्यवर्ती उपभोग होते हैं। और आयात, तो दो और पाँच बावन, दो और पाँच बावन ये आ जाएगा आपका, ठीक है। आ, तो ये कितना जाएगा आपका, तेरह माइनस तेरह, तेरह माइनस बावन कर दीजिए तो आपका आंसर जो है, आपका आंसर जो है आ, आ, आ जाएगा आंसर, ठीक है। नेगेटिव में ही आएगा, ठीक है, नेगेटिव में ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। क्या दिखा हुआ है, ऋणात्मक मान के उत्तर के लिए कोई अंक नहीं काटा जाएगा, नेगेटिव में ही आएगा। आप ऐसा मत सोचिए कि नेगेटिव में आ रहा है तो गलत है, नेगेटिव ही आएगा इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। कभी कभार ऐसा हो जाता है जीरो आ गया नेगेटिव आ गया तो बच्चा जो है वो हो जाता है कि शायद मैंने गलत कर दिया।
अब आते हैं बेटा अगले क्वेश्चन के रिगार्डिंग, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। विदेशी विनिमय दर और विदेशी मुद्रा की पूर्ति में धनात्मक सहसंबंध होता है। बहुत अच्छा है ये, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। सेम यही क्वेश्चन मांग के साथ भी आ सकता है, सेम यही क्वेश्चन पूर्ति के साथ भी आ सकता है, मांग के साथ भी और पूर्ति के साथ भी, ठीक है। तो जैसे कीमत में और पूर्ति में सीधा संबंध होता है, बिल्कुल इसी तरीके से विदेशी विनिमय दर और पूर्ति में सीधा संबंध होता है। तो कथन बिल्कुल ठीक है। क्या लिखना है आपको इसके अंदर, ये लिखेंगे कि जैसे जैसे विदेशी दर बढ़ती है वैसे वैसे जो है उसका इफेक्ट क्या होता है, कैसे कैसे सप्लाई बढ़ती है, ये पूरा का पूरा इसने यहाँ पे लिखा हुआ है। मांग के साथ उल्टा होता है, पूर्ति के साथ सीधा होता है, और क्यों होता है ये यहाँ पे लिखा हुआ है सारा का सारा। कब घरेलू वस्तुएं सस्ती होती हैं, कब घरेलू वस्तुएं महंगी होती हैं, सबका आपको पता होना चाहिए इसका इफेक्ट, ठीक है। हमारा फेवरेट फिक्स क्वेश्चन जो कि मैं हज़ार बारी जितने पेपर करा चुका हूँ, ये क्वेश्चन घर से ही लिख के लेके जा सकते हो। बचत कम है निवेश से, निवेश ज़्यादा है, तो कैसे संयोजन प्रक्रिया चलेगी, इसको सेपरेट वीडियो बना रखी है। कैसे भाई, अगर आप पहली बार मेरी ये वीडियो देख रहे हो, प्लीज़ इसकी, इस क्वेश्चन को ये चार से पांच तरीके से घुमा के आता है ये क्वेश्चन, कैसे कैसे कन्वर्ट होता है, A D greater than A S, A D less than A S, S greater than I, S less than I, कैसे आप इसकी एक्सप्लेनेशन देंगे, कैसे घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है। ये चार नंबर का CBSE में फिक्स क्वेश्चन है, ये आएगा ही आएगा, इसको बहुत ही अच्छे से करके जाइएगा। एक्सप्लेनेशन किस तरीके से देनी है ये यहाँ पे जो है लिखा हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। फिक्स क्वेश्चन है, फिक्स, आप इसको घर से ही लिख के लेके जा सकते हैं, ये समझ लीजिए अगर आप पहली बार देख रहे हैं वीडियो। उसके बाद कहता है 26 दिसंबर 2022 को प्रकाशित निम्नलिखित समाचार पत्र को जो है पढ़ लीजिए भाई। कहता है कि केंद्रीय बैंक ने बेंचमार्क ऋण दर में 140 अंकों की जो है वृद्धि कर दी। भारतीय रिजर्व द्वारा की गई इस कार्रवाई के पीछे संभावित कारण परिणामों की जो है पहचान कीजिए। के ऋण दर मतलब लोन लेने की जो रेट है उसमें जो है वृद्धि कर दी, ठीक है, बढ़ा दिया इंटरेस्ट रेट वगैरह, आप ये समझ लीजिए। तो कह रहा है इसके पीछे संभावित कारण, रीज़न बताइए, ऐसा क्यों करा आरबीआई ने, और उसके परिणाम बताइए। तो अगर ऋण दर में वृद्धि कर दी है, मतलब अगर वाणिज्य बैंकों को आरबीआई से लोन लेना महंगी इंटरेस्ट रेट देनी पड़ेगी, तो मुद्रास्फीति जो है इसका कारण हो सकता है। आरबीआई चाहता है कि अब वाणिज्य बैंक उससे कम लोन दे, कम लोन लें, ताकि उनके पास, वाणिज्य बैंकों के पास पैसे कम जाएँ, वो आगे पब्लिक को लोन कम दे ताकि डिमांड कम हो। ये यहाँ पे सारा का सारा यही सब लिखा हुआ है। उसके बाद हम बात करते हैं बेटा अगले क्वेश्चन के रिगार्डिंग।
अपना फिक्स क्वेश्चन घर से ही लिख के लेके जा सकते हो। अगर आपको ये नहीं पता है कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेरे से बहुत सारे बच्चे बार-बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं, सर मुझे most important question with answer बता दीजिए, मुझे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिए, मैक्रो से क्या पढ़ना है, इंडियन से क्या पढ़ना है। मेरे भाई ये चीज़ें हम बहुत ही पहले करके आ चुके हैं, आप प्लेलिस्ट को देख लीजिए। Most important question chapter wise, most important question with answer जो फिक्स हैं, जो घर से ही लिख के लेके जा सकते हो आप, जिसके बिना cbse का पेपर छपता ही नहीं है, जो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। एक एक चीज़ मैं आपको डिटेल में पढ़ा चुका हूँ, बता चुका हूँ। आपको वीडियो नहीं मिल रही है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, सर मुझे वीडियो नहीं मिल रही है। आपको कमेंट में ही सारे लिंक मिल जाएंगे, आप वहाँ से सिस्टमेटिक वे से सारी वीडियो जो है देख सकते हो। केंद्रीय बैंक के कार्य, सरकार का बैंकर, बैंकों का बैंक, अंतिम ऋणदाता और नोट जारी करना में से एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ये फिक्स है, ठीक है। अपने पास इतना कंटेंट रखिए कि आपको बहुत ही ईजिली चार नंबर जो है मिल जाए। उसके बाद कहता है कि मनी क्रिएशन कमर्शियल बैंक किस तरीके से करते हैं। एक काल्पनिक संख्यात्मक उदाहरण का प्रयोग करते हुए साख का सृजन कमर्शियल बैंक किस तरीके से करता है, ये आपको बताना है। बेटा फिक्स क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। कैसे मनी क्रिएशन होती है, पूरा टेबल बना के उसको उदाहरण के साथ पहले ये बताना है साख निर्माण क्या होता है, मनी क्रिएशन इसका कैसा रिलेशन होता है। जैसे इसने एक उदाहरण ले लिया कि प्राथमिक जमा मान लीजिए एक हज़ार है, ठीक है, और यहाँ पे आपको ऐसे टेबल बना के दिखानी पड़ेगी। सी आर आर इनने अज्यूम कर लिया कि इतना सी आर आर है, ठीक है, इतना सी आर आर है, पूरा इसको यहाँ बना के दिखाएंगे कि जब सी आर आर इतनी थी तो साख गुणा कितना होगा, साख का सर्जन इतना होगा, जब इतनी थी तो साख गुणा कितना होगा, मनी क्रिएशन इतना होगा। तो यहाँ पे पूरा बता रहा है कि जब आ, साख गुणक की वैल्यू ज़्यादा होती है तो मनी क्रिएशन, जैसे ही हम रेट को कम कर ज़्यादा कर देते हैं मनी क्रिएशन कम होता है, सी आर आर बढ़ सी आर आर बढ़ते ही मनी क्रिएशन कम होती है, ज़्यादा होते ही क्या होता है, सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। उल्टा रिलेशन होता है, उल्टा विपरीत, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा ही आएगा कि अगर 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 ये बढ़ गया, आरक्षित अनुपात बढ़ गया, पहले 0.2 था अब 0.5 बढ़ गया, तो मनी क्रिएशन क्या हो रही है, कम हो रही है। और अगर मैं कम कर दूं तो मनी क्रिएशन जो है ज़्यादा होगी, ठीक है। और ये साख गुणक का फॉर्मूला है। तो ये तीनों जो स्थितियां बता रखी हैं, ठीक है, इसका इसके साथ भी पूछा जा सकता है, इसका इसके साथ भी पूछा जा सकता है, इसका इसके साथ भी पूछा जा सकता है, किसी का भी किसी के साथ रिलेशन पूछा जाता है तो कैसा किसके साथ रिलेशन होता है, उल्टा होता है, ये बात ध्यान रखिएगा।
कह रहा है कि ज़बरदस्त क्वेश्चन है, रिपीटेड, राष्ट्रीय आय सदैव घरेलू आय से अधिक होती है। तो ये बेटा बिल्कुल ही आ, गलत है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसमें वही एन एफ आई ए वाला कॉन्सेप्ट लगेगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि राष्ट्रीय आय हमेशा ज़्यादा ही होती है घरेलू से, केवल तब ज़्यादा होती है जब एन एफ आई ए, जब एन एफ आई ए ज़ीरो से बड़ा होता है। जब एन एफ आई ए ज़ीरो से छोटा होता है तो राष्ट्रीय आय से ज़्यादा नहीं होती है। ये इसकी एक्सप्लेनेशन में आपको लिखना है। व्यय विधि के द्वारा जीडीपी का आंकलन करते हुए ध्यान केवल राष्ट्र के निवासियों पर व्यय होता है। क्या आप दिए गए कथन से सहमत हैं? अपने उत्तर में तर्क दीजिए। तो यहाँ पे आपको लिखना है कि नहीं जी, ऐसा कुछ नहीं है कि व्यय विधि के अंदर अगर हम जीडीपी निकाल लें तो हमें जो है घरेलू सीमा में सभी अंतिम वस्तु सेवाओं के कुल व्यय को ध्यान में रखना चाहिए, चाहे वो निश्चित अवधि के दौरान निवासियों द्वारा किए गए हों या गैर निवासियों द्वारा किए गए हों, हमें उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। घरेलू सीमा के अंदर सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाएँ जो भी हैं उस पर कोई भी व्यय हो रहा है, चाहे वो किसी के भी द्वारा हो रहा हो, निवासी के या गैर निवासी के, उसको व्यय विधि के अंदर जो है शामिल किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। और क्यों हम निर्यातों को ऐड करते हैं, क्यों हम आयातों को घटाते हैं, ये सब चीज़ें आपको जो है पता होनी चाहिए, ठीक है। देखो कैसे क्या लिखा हुआ है, अगर आ, कैसे अगर आपने कारण ही नहीं दिया या कारण गलत दे दिया तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। कारण देना है, उसने पूछा कारण बताइए, मान्य कारण दीजिए, जो चीज़ उसने पूछी है अगर आपने वो चीज़ नहीं लिखी तो आपको मेरे भाई आंसर जो है नहीं मिलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। चित्र में दी गई जानकारी के आधार पर मान्य कारणों का उल्लेख करते हुए मदों को राजस्व प्राप्तियों और पूंजीगत प्राप्तियों में वर्गीकृत कीजिए। भारत को उसका पैसा कहाँ कहाँ से आता है। देखिए बहुत ही अच्छा इमेज बेस्ड क्वेश्चन है ये आपका। तो कौन सी राजस्व प्राप्तियाँ हैं, जैसे ऋण की वसूली है, गैर कर राजस्व है, ठीक है, जीएसटी और अन्य कर, आय कर, उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, ये सब निगम कर, ये सब दे रखा है। तो कह रहा है कौन सी राजस्व प्राप्तियाँ हैं और कौन सी पूंजीगत प्राप्तियाँ हैं ये बता दीजिए। तो देखिए मेरे भाई सारे के सारे कर, कर ये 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 सब तो बेटा राजस्व हैं और ये दोनों जो हैं ये पूंजीगत हो जाएगा आपका, ठीक है। हलवा क्वेश्चन है, आपको सिर्फ उसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए राजस्व की और पूंजीगत की, ठीक है। यहाँ पे इसने लिख दिया है। उसके बाद हम बात करते हैं, कहता है राजस्व घाटा और राजकोषीय घाटे के मध्य अंतर बताइए क्या होता है। राजस्व घाटे में और राजकोषीय घाटे में, राजस्व घाटे में केवल राजस्व प्राप्तियाँ और राजस्व व्यय आते हैं, जबकि राजकोषीय के अंदर सभी कुल व्यय और कुल प्राप्तियाँ आते हैं। ये सबसे बड़ा मेन अंतर है, ठीक है। ये वाइडर कॉन्सेप्ट है, ये नैरो कॉन्सेप्ट है, ये इसमें इंक्लूड होता है। राजस्व वाले, राजस्व वाले घटक राजकोषीय में इंक्लूड होते हैं, ठीक है।
उसके बाद जो है, उसके बाद जो है निम्नलिखित आंकड़ों द्वारा प्राथमिक घाटे की गणना कीजिए। प्राथमिक घाटा इसके अंदर निकालना है बेटा आपको। तो प्राथमिक घाटे का फॉर्मूला क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। प्राथमिक घाटे का फॉर्मूला होता है, पहले आपको राजकोषीय निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो राजकोषीय कैसे निकलेगा बेटा? राजकोषीय निकालने के लिए आपको जो है, देखो ये आपको दे रखा है राजस्व घाटा, ये क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं, ठीक है। ये राजस्व घाटा दे रखा है, ठीक है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको जो है देखिए राजस्व घाटा कितना दे रखा है, चालीस, ठीक है। राजस्व घाटा कितना दे रखा है, चालीस। उसके बाद आपको जो है क्या करना है, ये दे रखा है पूंजीगत व्यय और ये दे रखे है बेटा राजस्व घाटे के अंदर राजस्व व्यय और राजस्व प्राप्तियां दोनों इंक्लूड होगी, माइनस होए हुआ होगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, पूंजीगत व्यय और गैर ऋण सर्जित पूंजीगत प्राप्तियां, इस आपको क्या करना है, इसमें से इसको डिडक्ट कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा, तीस, ठीक है। तो ये हो गया आपका, ये हो गया आपका सत्तर, ये हो गया आपका सत्तर राजकोषीय, ठीक है। राजकोषीय हो गया सत्तर। कैसे निकाला ये मैंने, ये आपको पता होना चाहिए। मैं आपसे ये कह रहा हूँ, राजस्व घाटे में राजस्व व्यय और राजस्व प्राप्तियाँ माइनस हुई भी होंगी, ठीक है। तो मुझे सिर्फ पूंजीगत वाली तो चाहिए, तो मैंने पूंजीगत व्यय और पूंजीगत प्राप्तियों में से व्यय में से प्राप्तियों को घटा दिया, तो मेरा आंसर तीस आ गया। तो मैंने ये हो गया राजस्व वाली, राजस्व व्यय राजस्व प्राप्तियाँ, ये हो गई पूंजीगत वाली, दोनों को जोड़ दिया सत्तर, क्योंकि राजकोषीय में जो है बेटा कुल व्यय और कुल प्राप्तियाँ होती हैं, तो ये राजकोषीय आ गया। इसमें से ब्याज भुगतान को माइनस कर दीजिए, पचास आपका जो है आंसर आ जाएगा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इम्पॉर्टेंट है ये, इसमें थोड़ा दिमाग की बत्ती जलेगी तब जाके आपका जो है आंसर हो पाएगा। अगर आपको मैथ आती है तो ये हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सरकार के बजट का ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सरकार के बजट के कई सारे उद्देश्य होते हैं, लेकिन फिक्स नहीं है, कभी आता है संसाधनों का पुनः आवंटन आ जाता है, ठीक है, आर्थिक स्थिरता आ जाता है। इसके अलावा चार उद्देश्य होते हैं, चार में से एट्टी परसेंट चांस है ये क्वेश्चन फंसता है, ठीक है, सरकारी बजट के उद्देश्य। तो ये आय तथा संपत्ति का पुनः वितरण, संसाधनों का पुनः आवंटन, आर्थिक स्थिरता, ये तीन जो है मेरे भाई, इसको तो आप अच्छे से करके ही जाइएगा। इन अगर सरकारी बजट से क्वेश्चन आता है, सरकारी बजट के उद्देश्य में से, ये तीन में से ही रिपीटेड है, खासकर आय तथा संपत्ति का पुनः वितरण और आ, संसाधनों का पुनः आवंटन, इसको तो अच्छे से करके जाइएगा। तो आर्थिक स्थिरता का क्या मतलब होता है, जब डिमांड और सप्लाई सही से काम नहीं कर रहे होते हैं तो सरकार अपने खर्चों में कमी बढ़ोतरी करके क्या करती है, मुद्रास्फीति या विस्फीति या न्यून मांग या अधिमांग की समस्या को ठीक करने का प्रयास करती है। कब खर्चे ज़्यादा करेगी, कब खर्चे कम करेगी, आपको पता होना चाहिए। जब डिमांड ज़्यादा होती है तो कम करेगी और जब डिमांड कम होती है तो ज़्यादा करती है, ठीक है। ये इसके अंदर आपको सारा का सारा लिखना है और यही यहाँ पे जो है लिखा हुआ है।
ये हो गई बेटा पूरी की पूरी आपकी, आ, ये हो गई आपकी पूरी की पूरी समष्टि अर्थशास्त्र। ठीक है जी। अब हम बात करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की। कहता है ब्रिटिश शासन के अंतर्गत कृषि का व्यवसायीकरण 1875 से 1900 तक के मध्य लगातार अकाल के लिए जो है जिम्मेदार था। क्या ये बात ठीक है, क्या ये बात गलत है? तो ये बात बिल्कुल ठीक है। ब्रिटिश शासनकाल में भारत ने खदानों का निर्यात प्रारंभ कर दिया था। ब्रिटिश शासनकाल में, ब्रिटिश शासनकाल में ही, हाँ जी, ये भी बात दोनों की दोनों ठीक है, दोनों कथन जो है बिल्कुल ठीक लिखे हुए हैं। ठीक है, आ, दोनों सत्य हैं, तो इसका आंसर जो है क्या हो जाएगा, सी। अच्छा क्वेश्चन है बेटा ये, मोस्ट इम्पोर्टेंट। ठीक है, आ, उसके बाद जो है, उसके बाद जो है कहता है सरकार द्वारा एमएसपी पर क्रय किया गया खदान बफर स्टॉक के रूप में रखा जाता है। तो बिल्कुल ठीक है कथन, रखा जाता है। एमएसपी, बेटा एमएसपी पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, प्लीज़ इसको अच्छे से करिएगा, इसलिए यहाँ पे हमने इसको ऐड कर लिया है। एमएसपी कृषकों की कृषि उत्पाद के मूल्य में किसी तेज गिरावट से बचाव करते हैं, तो ये भी बिल्कुल ठीक है, आ, दोनों कथन ठीक है, तो सी जो है इसका करेक्ट आंसर जो है हो जाएगा। ठीक है, एमएसपी करंट अफेयर जो तीन चार चल रही है, मैं पिछली वीडियो में भी बताया था, इन क्वेश्चनों के अगेंस्ट में आप अवेयर रहिए। ठीक है, government budget, electronic electronic bond और ये एमएसपी, किसान जो प्रदर्शन कर रहे हैं उस पर क्वेश्चन आएगा ही आएगा। एमएसपी अभी किसान क्यों प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या हो रहा है, उसका अर्थव्यवस्था पे प्रभाव वगैरह कुछ भी आ सकता है एग्जाम के अंदर क्वेश्चन। ठीक है, इसके और में क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से असत्य कथन की जो है पहचान कीजिए, गलत कथन कौन सा है। आयात प्रतिस्थापन विदेशी मुद्रा बचाने की उपयुक्त रणनीति थी, ये तो ठीक है। लाइसेंस नीति ने क्षेत्रीय समानता सुनिश्चित की थी, ये भी ठीक है। रूसी आर्थिक मॉडल भारतीय अर्थव्यवस्था प्रणाली का आधार था कि हमने रूस को देख के अपनाया, ये जो है गलत है बिल्कुल, इसका हमने देख के नहीं अपनाया था। बीसवें क्वेश्चन में कहता है लघु जल विद्युत संयंत्र पर्यावरण के लिए अनुकूल है क्योंकि ये क्या करते हैं, क्योंकि वह केवल स्थानीय क्षेत्रों के लिए विद्युत उत्पन्न करते हैं, ठीक है। वह भूमि के उपयोग ढांचे को परिवर्तित नहीं करते, ये भी ठीक है। और पैरेलल स्ट्रीम पर निर्भर होते हैं। तीनों ऑप्शन जो है बेटा बिल्कुल ठीक है, तो एक दो तीन ये जो इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद कहता है ग्रेट लीप फॉरवर्ड का अभियान किस पे केंद्रित था, क्यों हमने जो है ग्रेट लीप फॉरवर्ड को अडॉप्ट किया था, मतलब चीन ने, तो औद्योगिकरण के लिए, ठीक है। और महान सर्वहारा सांस्कृतिक कार्यक्रम वो आपको पता होना चाहिए, वो भी किसके लिए करा था।
भारत इसमें से किसका सदस्य नहीं है? हज़ार बारी बेटा ये क्वेश्चन आ चुका है, हज़ार बारी, तो ये सब याद रखिएगा। मैंने लास्ट वीडियो में असीन का आपसे पूछा था कि क्या भारत असीन का सदस्य है या नहीं है, वो आप मुझे कमेंट में बताएंगे। और यहाँ पे किसका नहीं है, इसका ब्रिक्स का है, जी ट्वेंटी का है, सार्क का है, इन सब का है, यूरोपीय संघ का नहीं है। इनकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए, इनकी फुल फॉर्म जो है क्या होती है। भारत सरकार के द्वारा प्रारंभ किए गए स्किल इंडिया कार्यक्रम भारत में डैश को बढ़ाने का, अ, कार्यक्रम भारत में डैश को बढ़ाने का प्रयास नहीं है। किस चीज़ को बढ़ाने का प्रयास नहीं है? मानव पूंजी निर्माण को, आगतों का कुशल उपयोग को, व्यावसायिक शिक्षा का पर्याप्त अपर्याप्त विस्तार। तो ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्किल इंडिया पे भी कई सारे क्वेश्चन एग्जाम पे बन सकते हैं। स्किल इंडिया क्या है, कब ये आया था, क्या इसका मोटिव है, तो स्किल इंडिया के बारे में भी थोड़ा पढ़ के जाइएगा। 1966 से लेके 76 तक के मध्य माओ ने इस आंदोलन का प्रारंभ किया था, जिसके अंतर्गत छात्रों को और पेशेवरों को कार्य करने के लिए चीन के ग्रामीण इलाकों में प्रचलित वास्तविक जीवन स्थिति को सीखने के लिए कहा गया था। तो इसको क्या कहते हैं? महान सर्वहारा सांस्कृतिक क्रांति। ठीक है, ये बेटा ये, ये, ये और दोहरी, दोहरी कीमत प्रणाली, चार नीतियाँ हैं जो चीन के अंदर फेमस है। कम्यून, ग्रेट लीप फॉरवर्ड, दोहरी कीमत प्रणाली और महान सर्वहारा। आपको चीन के बारे में ये चारों बहुत ही अच्छे से जो है पता होनी चाहिए। ठीक है जी। फिर कहता है कि भारत व पाकिस्तान दोनों में, भारत और पाकिस्तान दोनों देशों के बीच में सेवा क्षेत्र विकास का एक प्रमुख स्रोत के रूप में उभरा है। बिल्कुल सही बात है। भारत के पड़ोसी देश में चीन की जीवन प्रत्याशा जो है, भारत के पड़ोसी देश में चीन की जीवन प्रत्याशा दर सर्वाधिक है। ठीक है, भारत के कंपैरिजन में, तो ये बिल्कुल ठीक है। भारत के कंपैरिजन में हमने लास्ट जो करा था उसमें लिखा था कि चीन की जो, अ, चीन की जो, अ, एक्सपेक्टेड, अ, जीवन प्रत्याशा की दर है वो विश्व में सबसे ज़्यादा है। वो भाई वो तो ऐसे वो गलत था, यहाँ पे चीन के कंपैरिजन में ये पूछ रहा है, तो चीन के कंपैरिजन में बिल्कुल ठीक है। ठीक है, चीन की जो जीवन प्रत्याशा है वो भाई ज़्यादा है भारत से। वह श्रमिक जो अपने नियुक्ता के साथ पेरोल पे नियुक्त होते हैं, डैश श्रमिक जो है कहलाते हैं। पेरोल पे नियुक्त होते हैं, पेरोल पे। बेटा इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। सारे टाइप के मजदूर, सारे टाइप के वर्कर आपको पता होने चाहिए। स्वनियोजित क्या होते हैं, नियमित क्या होते हैं, भाड़े के क्या होते हैं, आकस्मिक क्या होते हैं, सब आपको वर्कर पता होने चाहिए। तो जो पेरोल पे काम करते हैं उसको नियमित भाड़े के मजदूर जो है कहा जाता है। ठीक है।
नियमित मजदूर जो है कहा जाता है, ठीक है। फिर आप बोलोगे भाड़े के कौन से होते हैं, भाड़े के आप देखिएगा सारे, नियमित अनियमित ये सब पढ़ के जाइएगा। रोजगार विहीन समृद्धि बेरोजगारी को उत्पन्न करती है, क्योंकि जॉबलेस ग्रोथ की बात कर रहा है। जॉबलेस ग्रोथ क्या होती है आपको पता होना चाहिए। जब आपकी जीडीपी तो बढ़ती है लेकिन देश में रोजगार उत्पन्न नहीं होते, उसको जॉबलेस ग्रोथ कहते हैं, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी के कारण जीडीपी बढ़ती है, ठीक है, उसको जॉबलेस ग्रोथ कहते हैं। जीडीपी दो तरीके से बढ़ सकती है, या तो टेक्नोलॉजी अच्छा कर लो या अपने रोजगार वगैरह को बढ़ा लो। किसी एक विशेष फसल की बजाय मल्टीपल फसलों में डील करना क्या कहलाता है? फसलों का विविधीकरण कहलाता है, ठीक है जी। छब्बीसवें का आंसर ए हो जाएगा। भारत ने अपनी प्रथम योजना उन्नीस सौ इक्यावन में जो है करी थी अडॉप्ट, तो ठीक है जी, बिल्कुल सही है। भारत, पाकिस्तान और चीन के आर्थिक नियोजनों को अपनी मुख्य विकास रणनीति के तौर पर अपनाया था। आर्थिक नियोजन को, ठीक है, प्लानिंग को, इकोनॉमिक प्लानिंग को अपनी मेन रणनीति के तौर पर अपनाया था। तो दोनों कथन जो है बेटा बिल्कुल ठीक दिए गए हैं। अट्ठाईसवें क्वेश्चन में कहता है दिए गए चित्र की व्याख्या वर्तमान पर्यावरण चुनौती के आधार पर कीजिए कि क्या पर्यावरण चुनौती जो है दिख रही है। तो देख लेते हैं पिक्चर। यहाँ पे एक पिक्चर दी गई है बेटा, यहाँ पे पेड़ों की अंधाधुंध कटाई आपको दिख रही है, पेड़ों की अंधाधुंध कटाई हो रही है यहाँ पे। तो वन उन्मूलन पे यहाँ पे जो है बेटा बात चल रही है। तो पेड़ा की अंधाधुंध कटाई से क्या-क्या पर्यावरण संकट उत्पन्न होता है, ये यहाँ पे आपको जो है लिख के बताना है। यहाँ प्रॉपर आप इस तरीके से इसका आंसर जो है लिख सकते हो कि वनों की अंधाधुंध कटाई से क्या-क्या प्रॉब्लम फेस होती है अर्थव्यवस्था को। उसके बाद कहता है बेटा भारत में ग्रामीण विकास की प्रक्रिया में ग्रामीण बैंकिंग प्रणाली की भूमिका और मूल्यांकन कीजिए। बेटा ये बहुत ही अच्छा और ये फिक्स क्वेश्चन है एग्जाम में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ग्रामीण बैंकिंग जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर लोगों को किस तरीके से ऋण वगैरह उपलब्ध कराती है, उसकी भूमिका बतानी है पहले आपको, और फिर उसकी बुराइयां बतानी है कि इसमें क्या-क्या अभी भी कमियां हैं ग्रामीण बैंकिंग के अंदर, ठीक है। तो ये यहाँ पे प्रॉपर इसने यहाँ पे आंसर लिख रखा है कि क्या इसकी महत्व है और क्या इसकी आलोचना है। आलोचना का मतलब होता है इसकी कमियां बतानी है। आंसर देख लीजिए आपको कैसे लिखना है। और ऋण की उपलब्धता का महत्व, एक प्रीवियस क्वेश्चन मैंने आपको कराया है पिक्चर वाला, ठीक है, उसका महत्व बहुत बारी एग्जाम में आ रहा है, ठीक है, वो भी अच्छे से करके जाइएगा। सपोर्ट मटेरियल में उसका पूरा का पूरा आंसर आपको दे रखा है, ठीक है। अब ये कहता है कि डॉक्टर खुराना जो है एक दंत चिकित्सक आर्थिक पिछड़े रूप से चिकित्सा चलाते हैं, वह अपेक्षाकृत करते हैं। उन्होंने ये फैसला किया है, उन्होंने ये फैसला किया है कि वह व्यय के उस प्रकार को पहचानिए तथा व्याख्या कीजिए जिसे मानव पूंजी निर्माण में प्रत्यक्ष रूप से योगदान दिया है। शहर जाने का फैसला कर लिया उन्होंने, पलायन कर लिया बेटा उन्होंने कि भाई मैं तो शहर जाऊंगा, यहाँ पे गांव वगैरह में मेरे को कुछ काम वगैरह मिलता नहीं है, यहाँ कम पैसे हैं, शहरों में जाऊंगा ज़्यादा पैसा कमाऊंगा।
बेटा मानव पूंजी निर्माण का स्रोत तो फिक्स क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा ही आएगा। तो पलायन पर व्यय कराए इन्होंने, पलायन पर, ठीक है, शिक्षा पर व्यय, स्वास्थ्य पर व्यय, पलायन, सूचना, कोई सा भी एक एग्जाम में फिक्स है, आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये आप इसके अंदर इस तरीके से इसका आंसर लिख सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे देख लीजिए कैसे लिखना है इसका आंसर। कहता है पाकिस्तान में धीमी समृद्धि व निर्धनता आने के क्या कारण है, क्यों धीमा है और क्यों वहाँ पे निर्धनता है, उसका कारण बताइए। तो ये लिख देंगे कि भाई क्यों पीछे है पाकिस्तान, क्यों निर्धनता इतनी ज़्यादा है, क्यों उसकी धीमी समृद्धि है, कोई भी दो कारण दीजिए। तो दो कारण हमने यहाँ पे लिख दिए हैं, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी, पाकिस्तान की धीमी, सीधा सीधा क्वेश्चन है, कोई ऐसा कोई घुमा फिरा के नहीं, सीधा सीधा क्वेश्चन है। पाकिस्तान की धीमी गति के कारण बताइए, और ये बहुत बारी आता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। औद्योगिक नीति 1956 लाइसेंस राज के पीछे तर, हमने औद्योगिक नीति 1956 में लाइसेंस वाला जो सिस्टम करा था, उसके पीछे, उसके पीछे सरकार का क्या मोटिव था, क्यों सरकार ने जो है उद्योगों के लिए लाइसेंस फिक्स कर दिया था, उद्योगों को तीन श्रेणियों में बांट दिया था क्षेत्रीय समानता के लिए, ताकि पिछड़े हुए क्षेत्रों के अंदर भी ये क्षेत्रीय समानता मेन उद्देश्य था, ताकि पिछड़े हुए क्षेत्रों के अंदर भी इंडस्ट्री वगैरह जो है स्टैब्लिश हो। बहुपक्षीय व्यापार क्या होता है ये आपको बताना है। तो बेटा बहुपक्षीय व्यापार वो होता है जो दो देशों से अधिक देशों के बीच में चलता है। एक होता है एक पक्षीय व्यापार जो एक देश के साथ चलता है, एक होता है बहुपक्षीय व्यापार जो दो से अधिक देशों के साथ चलता है। दोनों में डिफरेंस भी आ जाता है कभी कभार, एक पक्षीय और बहुपक्षीय के अंदर। कह रहा है मान्य तर्कों के द्वारा उल्लेख कीजिए और व्याख्या कीजिए कि निम्नलिखित कथन सत्य है असत्य है। भारतीय अर्थव्यवस्था ने कार्यबल के अनौपचारिकताकरण की ओर संतोषजनक विकास किया है। तो कह रहा है दिया गया कथन जो है असत्य है। कार्यबल के औपचारिकताकरण, औपचारिकताकरण कह रहा है। तो कह रहा है हाल ही के वर्षों में भारत ने औपचारिक से अनौपचारिक क्षेत्र की और कार्यबल का अधिक अभूतपूर्व बदलाव देखा है। औपचारिक से अनौपचारिक क्षेत्र की तरफ जो है अब लोग स्थानांतरित हो रहे हैं, औपचारिकरण नहीं हो रहा, अनौपचारिकताकरण हो रहा है। यह मुख्य रूप से औपचारिक क्षेत्र जिसमें निजी और सार्वजनिक दोनों आते हैं, नौकरी के अवसरों में कमी के कारण होता है, ठीक है। तो बेटा औपचारिक क्षेत्र क्या होता है, अनौपचारिक क्षेत्र क्या होता है, इसकी सेपरेट वीडियो बनी हुई है, उसको आप जो है बहुत ही अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है जी। क्या होता है और अनौपचारिक कार्यबल का अनौपचारिकताकरण वगैरह क्या होता है। इसके और में बेटा एक और क्वेश्चन है, कहता है भारत में लगभग 60% कर्मचारी स्वरोजगार में कार्य करते हैं। स्वरोजगार व्यक्तियों में अल्प रोजगार के होने की संभावना अधिक होती है। ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है इसके और में।
नहीं ये नहीं है तो छोड़ दीजिए। एक अर्थशास्त्री के रूप में स्वरोजगारी व्यक्तियों के लिए अधिक उत्पादक रोजगार सुनिश्चित करने के लिए किए जाने वाले किन्हीं दो उपायों को सविस्तार जो है सुझाव कीजिए। कि आप एक इकोनॉमिस्ट हैं, स्वरोजगार व्यक्ति के लिए अधिक उत्पादक, मतलब मैं खुद का काम करता हूँ तो मैं अपना खुद का काम जो करता हूँ उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार सुनिश्चित करने के कोई दो उपाय बताइए, कैसे मैं ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार क्रिएट कर सकता हूँ। तो मैं जो है अपने अंदर कौशल का विकास करूँ, ठीक है, ये पहला पहला तो मैं कौशल का विकास कर सकता हूँ, ठीक है, और दूसरा सरकार द्वारा वित्तीय और तकनीकी सहायता जो है प्राप्त कर सकता हूँ। इन दोनों चीज़ों को करके जो सेल्फ अपना खुद का जो काम करते हैं, इन दोनों उपायों की मदद से मैं रोज़गार में क्या कर सकता हूँ, वृद्धि कर सकता हूँ, अपनी प्रोडक्टिविटी वगैरह को जो है बढ़ा सकता हूँ। नियमित वेतनभोगी कर्मचारियों में महिलाएँ जो हैं वो कम क्यों हैं, वो कम क्यों हैं बेटा, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये जो नियमित वेतनभोगी कर्मचारी हैं उसमें पुरुषों का परसेंटेज ज़्यादा है, महिलाओं का कम है। तो कह रहा है भारत में नियत नियमित वेतनभोगी रोज़गार में महिलाएँ कम पाई जाती हैं क्योंकि नौकरियों के लिए कुशल और उच्च स्तर की साक्षरता आवश्यकता होती है। इसके अलावा बहुत सारी सामाजिक बाधाओं के कारण भी महिलाएँ जो हैं वो काम पे नहीं जा पाती हैं, बाहर जाने की अनुमति नहीं होती है, फैमिली डिसीजन लेती है, पुरुष ही बाहर जाते हैं। मानव पूंजी और भौतिक पूंजी में अंतर, बेटा ये मानव पूंजी भौतिक पूंजी, मानव पूंजी मानव विकास, मानव पूंजी मानव विकास सूचकांक, मानव पूंजी मानव पूंजी निर्माण, कई सारे ऐसे डिफरेंस हैं जो एग्जाम में आते हैं, सारे करा रखे हैं, अच्छे से करके जाइएगा, ठीक है जी। भारत में धान्य विकास प्राप्त करने में शामिल किसी एक रणनीति का उल्लेख कीजिए। हम सौर ऊर्जा वगैरह का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का यूज़ कर सकते हैं, कुछ भी आप इसके अंदर लिख सकते हो। ग्रामीण भारत में सूक्ष्म ऋण कार्यक्रम के महत्व की चर्चा कीजिए। बेटा ये आप क्वेश्चन में कह रहा हूँ, आप इस क्वेश्चन को घर से लिख के लेके जाइए, एक आपको कहीं नहीं मिलेगा। इसमें बेटा आपको माइक्रो क्रेडिट लोन जो है, एक तो ये और एक सेल्फ हेल्प ग्रुप, ये दोनों बेटा बहुत ज़्यादा हैं, इसका महत्व आ रहा है आजकल एग्ज़ाम में, इसको अच्छे से करके जाइएगा। क्या लिखना है आपको, ये यहाँ लिखा हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए चाहे आप, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए चाहे आप, क्या लिखना है इसको लर्न कर लीजिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे से। ये और सेल्फ हेल्प ग्रुप बहुत आ रहा है एग्ज़ाम में, बहुत ज़्यादा, इसको अच्छे से लिख लीजिए क्या है, क्या इनकी इंपॉर्टेंस होती है। माइक्रो क्रेडिट लोन कहते हैं इसको, माइक्रो क्रेडिट प्रोग्राम। उसके बाद कहता है निम्नलिखित एक आपको क्वेश्चन दे रखा है, तो क्या कहता है, भारत में नीति आयोग ने किन संस्था को परिवार वो करा है, तो योजना आयोग को करा है। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं। डिजिटल बैंकिंग के किन्हीं दो लाभों की विवेचना कीजिए, तो ये हलवा क्वेश्चन है, ऊपर से ही लिख के आप लिख सकते हो। डिजिटल बैंकिंग यहाँ पे पूरा का पूरा लिखा हुआ है, ठीक है, यूपीआई वगैरह की बात कर रहा है ये। तो ये हो गया बेटा आपका।
ये हो गया आपका पूरा का पूरा एक और आपका पेपर। आई होप आपको जो है इमेज वाले question, MCQ, assertion, reasoning, fill in the blank, सारी की सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन रहे हैं, किस टाइप के प्रैक्टिकल क्वेश्चन कैसे इनको सॉल्व किया जाता है। ठीक है जी, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी जो है इन वीडियो को देख पाएँ, इन क्वेश्चनों को प्रिपेयर कर पाएँ। कुछ कल्याण आपका हो रहा है, कुछ आप अपने दोस्तों का भी कर सको। ठीक है जी, तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.